आपको अपनी आदतों को थोड़ा सा बदलना होगा, सेल्फ इम्प्रूवमेंट लानी होगी और फिर देखिएगा कि आपकी स्किन भी ग्लो करेगी और इंशाल्लाह से आपकी लाइफ भी ग्लो करेगी। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel, this is doctor Sadia Shaikh. आप अपनी उम्र से अगर 10 साल यंग दिखाई देना चाहते हैं तो सबसे पहले तो यंग दिखाई देने से पहले यंग फील करना शुरू करें, ठीक है। जैसा आप अपने बारे में फील करना शुरू करेंगे, अच्छा फील करना शुरू करेंगे, यंग फील करना शुरू करेंगे, तो आप वैसे ही बनते चले जाएंगे। और कुछ चीज़ें होती हैं, वो कुछ हैबिट्स होती हैं जो कि आपको अपने डेली रूटीन में ऐड करनी होती है। मैं हमेशा ये कहती हूँ कि चीज़ें माइनस ना करें, ऐड करें अपने रूटीन में, ठीक है। चाहे वो आपकी diet हो, चाहे वो आपकी लाइफस्टाइल हो, चाहे वो आपकी हैबिट्स हो, ठीक है। और अच्छी हैबिट्स ऐड करेंगे लाइफ में तो बुरी हैबिट्स खुद ब खुद निकल जाएंगी। तो यंग दिखने के लिए सबसे पहले तो देखिए हमारी पर्सनालिटी का सबसे मेन चीज़ क्या होती है, हमारा चेहरा होता है, हमारा फेस होता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हर वक्त आप अपने चेहरे पे अच्छी सी स्माइल रखा करें। और इसके अलावा आप जब सुबह सोकर उठते हैं तो हमेशा अपने फेस को ठंडे पानी से, जो ज़रा थोड़ा सा कोल्ड वाटर होता है ना, उससे आप अपने फेस को वॉश करें। आपने देखा होगा जो सेलिब्रिटीज होते हैं ये अपने फेस को ठंडे पानी में डिप करके रखते हैं, आइस क्यूब्स डाल के, ठीक है। तो उससे क्या होता है कि आपके चेहरे पे जो ग्लो भी आता है, आपका जो कॉम्प्लेक्शन होता है वो भी बेटर होता है, और जो ओपन पोर्स का प्रॉब्लम होता है वो भी फिक्स होना शुरू हो जाता है। पफीनेस जो होती है चेहरे की वो भी फिक्स होना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो ठंडे पानी से आपने अपना फेस वॉश करना है और उसको बिल्कुल अच्छे तरीके से ऐसे टिश्यू पेपर से आप डैप कर लें, टावल नहीं लगाना है फेस पे, रब नहीं करना है फेस को, ठीक है। तो फेस को वॉश करने के लिए तो आपने पानी, ठंडे पानी का इस्तेमाल करना है, लेकिन अपनी हाइड्रेशन के लिए आपने लूक वार्म वाटर का इस्तेमाल करना है या रूम टेम्परेचर पानी का, ठीक है। क्योंकि अगर हमारी स्किन हाइड्रेटेड नहीं रहेगी तो उसमें रिंकल्स भी होंगे, स्किन ड्राइनेस भी होगी और उसकी वजह से भी आपकी एज जो होती है वो बहुत ज़्यादा लगना शुरू हो जाती है, सही है। तो आपने अपने आप को हाइड्रेटेड रखना है, अच्छा सा पानी पीना है, 2 लीटर एटलीस्ट आपको पूरे दिन में पानी पीना है और फेस आपने ठंडे पानी से वॉश करना है, ठीक है। अच्छा जी, नंबर 2 पे ये है कि आप हर्बल टीज का इस्तेमाल कीजिए। हर्बल टीज में सबसे बेस्ट एग्जांपल है जिंजर टी आप ले सकते हैं, फेनल सीड टी ले सकते हैं, जिंजर का कहवा, अदरक का कहवा, सौंफ का कहवा ले सकते हैं आप, सिनेमन जो दालचीनी होती है उसका कहवा ले लें, ग्रीन टी ले लें। इन सब जो हर्बल टीज होती हैं इनके अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, फ्लेवोनॉइड्स होते हैं, कैटेचिन्स होते हैं। ये हमारी बॉडी में से फ्री रेडिकल्स जो फाजिल मादे होते हैं उनको रिमूव करते हैं और हमारी स्किन पे ग्लो लाते हैं, ठीक है। टी और कॉफ़ी कम से कम कंज्यूम करें क्योंकि उनके ज़्यादा इस्तेमाल से भी आपकी स्किन भी ड्राई होती है और रिंकल्स भी ज़्यादा पड़ते हैं, ठीक है। चेहरे पे झुर्रियाँ भी आ जाती हैं हाथों चेहरों पे। तो कोशिश करें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा हर्बल टी का इस्तेमाल करें। नंबर 3 पे आ जाती है आपकी diet, और diet आपकी वेल बैलेंस्ड होनी चाहिए, न्यूट्रिएंट डेंस होनी चाहिए, सारे मिनरल्स और विटामिन्स इंक्लूडेड हों, जो कि आपकी स्किन को यंग दिखाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, और वो हमें मिलेंगे ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स से, ठीक है, जो हरे पत्तों वाली सब्जियां होती हैं। फ्रूट्स का आप इंतखाब करें, सारे फ्रूट्स विटामिन सी से भरपूर होते हैं। लेमन का आप इस्तेमाल करें, लेमन वाटर आप पूरे दिन में आप पीते रहें, सबसे अच्छा सोर्स विटामिन सी का जो है वो लेमन है और वो आपको वेट लॉस में भी हेल्प करता है, आपकी स्किन को भी ब्यूटीफाई करने में हेल्प करता है, ठीक है। इसके अलावा आप 1 टीस्पून आपने एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल का लें निहार मुंह, ठीक है। इसके अलावा आप बोन ब्रॉथ का इस्तेमाल करें, वो भी एंटी एजिंग ड्रिंक है। और टर्मरिक का आप इस्तेमाल करें, आप यखनी में भी उसे ऐड करके इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारे एंटी एजिंग फूड्स हैं जिनका मैंने जिक्र किया। नंबर 4 पे आ जाती है आपकी एक्सरसाइज। और देखिए, एक बॉडी की एक्सरसाइज होती है और एक फेस की एक्सरसाइज होती है। अभी मैं आपको बताती हूँ। एक्सरसाइज में कोई भी आप अपनी पसंद की एक्सरसाइज कर लें, चाहे वो वॉक है, चाहे वो स्ट्रेंथ ट्रेनिंग एक्सरसाइजेज है। होता क्या है, इससे एक्सरसाइज करने से आपका जो है वो ब्लड फ्लो ज्यादा होता है, ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होती है। और नमाज का भी मैं कहूंगी कि नमाज में भी अगर आप लंबा सजदा करते हैं ना, तो भी आप देखें कि आपका फेस पिंक पिंक हो जाता है। प्लैंक एक्सरसाइज करते हैं तो भी आपके हैंड्स और फेस पिंक हो जाते हैं, क्योंकि आपका सर्कुलेशन जो है वो बॉडी का इंप्रूव होता है। वॉक करें आप, जरा ब्रिस्क वॉक करके आए तो भी आपका फेस जो होता है वो पिंक पिंक सा हो जाता है, ठीक है। तो ये ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होती है इससे। अच्छा जी, जैसे बॉडी की एक्सरसाइज होती है ना, वैसे ही फेस की एक्सरसाइज भी होती है। तो फेस की एक्सरसाइज के लिए मसाज बहुत ज्यादा जरूरी है और कुछ टैपिंग एक्सरसाइज होती है, मैं आपको बताती हूँ। मसाज आपका ऐसा होना चाहिए कि आपके अपवर्ड स्ट्रोक्स होने चाहिए ऐसे, ठीक है, अगेंस्ट ग्रेविटी, ऐसे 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 आपने करना है, ठीक है। कोई भी आप ऑयल लगाते हैं अपनी जो आपको सूट करता है, अपनी पसंद का जो ऑयल है, आमंड ऑयल है, कोकोनट ऑयल है या ऑलिव ऑयल है, आप उसका इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। उसका मसाज कीजिए, सही है, अच्छी तरीके से, क्योंकि वो आपकी स्किन में एब्जॉर्ब भी हो जाता है। और ऑलिव ऑयल के लिए तो कहते हैं कि आप उसे खाएं भी और लगाएं भी, इसमें तो कुरान में भी इसका जिक्र है, ठीक है। तो आपने ऐसे ऐसे मसाज करना है, ऐसे अपवर्ड्स, ऐसे यूं करके स्किन को थोड़ा सा यूं स्ट्रेच करके ऐसे इस तरह से, ठीक है। ये आपका मसाज हो गया। आई को ऐसे ऐसे आपने करना है, ठीक है। और कुछ टैपिंग एक्सरसाइजेज भी होती हैं, इससे भी आपकी ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होती है। और कुछ टैपिंग एक्सरसाइज होती है, ऐसे आपने करना है, ठीक है। रात में सोने से पहले आप ऐसे करें। ये जो आपका टेम्पोरल रीजन होता है ना, इस जगह जब आप टैप करते हैं ना, इतना रिलैक्सिंग फील होता है आपको। और ये जो आपकी नेक है, यहाँ पर भी टैप करें, आपकी सर्कुलेशन इंप्रूव होती है, ठीक है। और ये हार्डली सिर्फ 1 मिनट लगता है इन सब चीज़ों को करने में। और आपको पता है जो क्रीजेस पड़ जाती है ना फेस पे, रिंकल्स और क्रीजेस, स्पेशली इस पे नोज पे आपने ऐसे मसाज करना है, ठीक है। इसे ऊपर नहीं करना है, ऐसे करना है। तो आपने देखा ये वाला जो क्रीज है ना, अगर आप इसको कंसिस्टेंटली आप इसे मसाज करते रहेंगे, जैसे कुछ लोगों की क्रीज पड़ जाती है, वो नोज जब क्लीन करते हैं ना तो ऐसे यूं करते हैं तो यहाँ पर निशान पड़ जाते हैं। तो आपको ऐसे इस तरह से मसाज करना है नोज को, बिल्कुल स्ट्रेट, बस आप करते रहें करते रहें। कहीं भी अगर बैठे हैं तो आपने ऐसे करना है और फ्यू वीक्स में आप देखेंगे कि वो निशान बिल्कुल वैनिश हो जाएगा, सही है, ऐसे। तो इससे आपकी ब्लड सर्कुलेशन भी इम्प्रूव होती है, सारे जो निशान होते हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता वैनिश होना शुरू हो जाएंगे। और ऑलिव ऑयल इसकी सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। मैं तो यही कहूँगी कि आप अगर आपको ऑलिव ऑयल सूट करता है तो आप ऑलिव ऑयल लगाया करें, ठीक है। देखिए इस वक्त ही मुझे इतना फ्रेश फील हो रहा है। अच्छा जी, इसके अलावा आप कुछ फेशियल मास्क हैं जो होममेड मास्क होते हैं ना, उनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप थोड़ी सी योगर्ट ले लीजिए, उसके अंदर थोड़ी सी हल्दी मिक्स कर लीजिए, हल्दी पाउडर थोड़ा सा 1 पिंच, उसमें 1 टीस्पून जो ऑर्गेनिक शहद होता है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप उसको पेस्ट बनाएं, अपने फेस पे लगाएं और 10 मिनट के बाद आप उसे पानी से रिंस कर लें, ठीक है। इसके अलावा सिंपल जो योगर्ट होता है आप उसका मास्क भी लगा सकते हैं, सही है। इसके अलावा मैंने एंटी एजिंग मास्क बताया था जिसमें दही, बेसन और रोज वाटर था और हल्दी थी, इसको मिक्स करके भी आप लगा सकते हैं और उसे 15-20 मिनट के बाद जब वो ड्राई हो जाए तो आप उस पर रोज़ वाटर का स्प्रे करें, ताकि वो, क्योंकि उसमें स्किन बहुत टाइट हो जाती है ना, तो रोज़ वाटर का स्प्रे करें तो उससे फिर वो स्किन आपकी जो थोड़ी सी स्मूथ हो जाएगी। उसके बाद आप उसे रिंस कर लें, अपना फेस वॉश कर लें, ठीक है। और ठंडे पानी से करना है जैसे मैंने आपको बताया। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, जो बालाई होती है, तो बालाई तो हम diet की वजह से हम लेते नहीं है, तो उसको डिस्कार्ड नहीं करना है। उसी बालाई में 1 टेबल स्पून बालाई में आप थोड़े से लीमू के कतरे, अगर आपको सूट करते हैं, अगर आपकी स्किन पे सूट करते हैं, तो आपने फ्यू ड्रॉप्स लेमन उसके अंदर ऐड करना है और उसको अच्छी तरीके से मिक्स करके आप अपने फेस पे लगाएं और 10 मिनट के बाद आप अपने फेस को वॉश कर लें। तो इससे भी आपकी स्किन भी बेटर होती है, आपकी स्किन पे ग्लो भी आता है, ठीक है। टोमेटोज का अगर मैं आपको बताऊं कि टोमेटोज खाएं भी, ठीक है, वो भी विटामिन सी से भरपूर होते हैं और उसके अपने फेस पे भी लगाएं तो उससे भी आपका जो फेस होता है वो ग्लो करता है। 10 मिनट के लिए ये जितने भी मास्क हैं 10 से 15 मिनट लगाएं और उसे आप पानी से, ठंडे पानी से आप वॉश कर लीजिए। कुछ जूसेस भी हैं जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। गाजर के जूस का इस्तेमाल करें, अनार के जूस का इस्तेमाल करें, बीट रूट जो चुकंदर होता है उसके जूस का इस्तेमाल करें और 3 से 4 टेबल स्पून हरा धनिया और 5 से 6 पत्तियां जो है वो पुदीने की वो ऐड करें, 1 टीस्पून सौंफ ऐड करें और इसको आप सिर्फ 1 मिनट पानी में बॉयल कर लें और उसके बाद आप ये वाला पानी भी कंज्यूम कर सकते हैं निहार मुंह। तो इसकी वजह से भी आपकी स्किन जो है वो ग्लो करती है और आपका जो कॉम्प्लेक्शन होता है वो बेटर होना शुरू हो जाता है। नंबर 5 पे आ जाती है सनलाइट, और सनलाइट के ओवर एक्सपोजर से भी आपकी स्किन जो होती है वो डैमेज होती है, तो आपने सनस्क्रीन का जरूर इस्तेमाल करना है, सही है, ताकि आपके चेहरे पे रिंकल्स ना आए। जो अर्ली मॉर्निंग की जो सनलाइट होती है वो तो आपको 10 से 15 मिनट आप बैठ सकते हैं। अगर सुबह में टाइम नहीं मिलता तो शाम में जब जरा थोड़ा सा धूप जो होती है वो कम हो जाती है उस वक्त की धूप आप ले सकते हैं, लेकिन जो दोपहर वाली जो धूप होती है उससे आपको अपनी स्किन को बचाना चाहिए क्योंकि वो आपकी स्किन को डैमेज करती है, आपके कोलेजन को डैमेज करती है और आपकी स्किन पे रिंकल्स जल्दी लाने में बहुत ज़्यादा पार्ट प्ले करती है, ठीक है। तो आपने ओवर एक्सपोजर सन का नहीं होने देना। नंबर 6 पे ये है कि आपको बहुत ज़्यादा ज़्यादा हैवी मेकअप नहीं करना चाहिए, लाइट मेकअप कीजिए। रात में सोने से पहले अपना मेकअप रिमूव कीजिए, अपना नाइट केयर स्किन रूटीन का आप ख्याल रखें, स्किन को मॉइस्चराइज करके सोएं, क्लीन करके सोएं, ठीक है।
6 से 7 घंटे की आपकी रात की भरपूर नींद होनी चाहिए, जिससे आपका माइंड भी रिलैक्स होता है, आपको स्ट्रेस नहीं होता, आपकी बॉडी को रेस्ट मिलता है और आपकी स्किन भी जो होती है वो बेटर होना शुरू हो जाती है।
नंबर 7 पे आ जाता है कि आपने हमेशा खुश रहना है, ठीक है। और खुश रहने के लिए आपको क्या करना है, हर वो चीज़ जो आपके पास है ना अवेलेबल, उसके लिए आप अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। और जब आप अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे तो आप स्ट्रेस फ्री भी रहेंगे, ठीक है, और आपके अंदर कनाअत पसंदी भी आएगी। और जो चीज़ आपके पास अवेलेबल है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो उन चीज़ों के लिए तरस रहे हैं, इसलिए हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। यही सारी चीज़ें हैं जो आपको अपनी आदतों को थोड़ा सा बदलना होगा, सेल्फ इम्प्रूवमेंट लानी होगी, और फिर देखिएगा कि आपकी स्किन भी ग्लो करेगी और इंशाल्लाह से आपकी लाइफ भी ग्लो करेगी। Thank you so much for your time. This is Doctor Sadia Shaikh signing off. Bye bye.
ऐसी मज़ीद वेट लॉस टिप्स और फूड आइडियाज़ के लिए मेरे इंस्टाग्राम को अभी फॉलो करें।